Welcome back to my YouTube channel. आज हम पढ़ेंगे चैप्टर सिक्स। टॉपिक है हमारा टाइम। यहाँ पर देखिए एक लड़की है, उसका नाम संपदा है और वो अपना पूरा दिन कैसे स्पेंड करती है उसके बारे में यहाँ पर बता रखा है। How Sampada spend her time. चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करती है, गेट अप फॉर स्कूल। पहले वो स्कूल के लिए उठती है। फिर ईट ब्रेकफास्ट, उसके बाद वो सवेरे का नाश्ता करती है। Read a story in school, उसके बाद वो स्कूल में स्टोरी को रीड करती है। ईट लंच, फिर दोपहर का नाश्ता करती है। प्ले, उसके बाद वो खेलती है। स्टडी, फिर पढ़ती है। गो टू बेड, उसके बाद वो सोने के लिए चली जाती है। तो ये उसका पूरा दिन का रूटीन है। अब यहाँ पर देखिए, tick the activity that you do in the morning. यहाँ पर हमें उस एक्टिविटी में टिक करना है जिसको हम मॉर्निंग में करते हैं। कौन कौन सी एक्टिविटी है इसमें से? We brush our teeth in the morning, we bath in the morning. ये दोनों एक्टिविटी हैं जो हम मॉर्निंग में करते हैं। उसके बाद देखिए, tick the activities that you do in the evening. अब यहाँ पर पूछा है कि जो एक्टिविटी हम इवनिंग में करते हैं, शाम को करते हैं, कौन सी है? We play in the evening, हम शाम को खेलते हैं। Tick the activities that you do in the day, और इसमें बताना है कि हम दोपहर में कौन सी एक्टिविटी करते हैं। We take our lunch, क्या करते हैं हम? लंच करते हैं दिन में। अब देखिए आगे कौन सी एक्टिविटी है जो कि रात में होती है। The activities that do at night, इसमें बताना है कि कौन सी एक्टिविटी जो नाइट में होती है। तो देखिए, we sleep at the at night, और जब हम सोते हैं तो क्या होता है, हमें सपने भी आते हैं, ये भी इसी से रिलेटेड है। आगे देखते हैं, यहाँ पर देखिए, number the activities in sequence. यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज़ दी गई हैं, इनको हमें सीक्वेंस में लिखना है कि कौन सी एक्टिविटी पहले होती है और कौन सी एक्टिविटी उसके बाद में होती है। आइए देखते हैं। अब ये एक लड़की है जो खाना खा रही है, लेकिन खाना खाने से पहले उसको बनाना भी पड़ता है। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले एक बर्तन में आटा खाली करा जाएगा, तो यहाँ पे नंबर वन पे आ गया ये वाली एक्टिविटी। उसके बाद आटे में पानी मिलाया गया, फिर इसमें पानी मिलाएँगे और उसके बाद क्या करेंगे, जब आटे में पानी मिलाएँगे तो उसके बाद आटा गूंदा जाएगा। तो नंबर थर्ड पे ये हो गई। और जब आटा गूंद लिया जा, जब आटा को गूंद दिया जाता है तो उसके बाद क्या करते हैं, चपाती बनती है उसकी। तो यहाँ पर हम नंबर फोर डालेंगे और उसके बाद क्या करेंगे, चपाती को सेकेंगे। तो क्या होगा, नंबर फाइव एक्टिविटी यहाँ पे आएगी। और जब सेक गया, खाना बन गया, तो उसके बाद खाना खाने का काम है, तो यहाँ पे लिखते हैं सिक्स। इस तरह से ये सीक्वेंस कंप्लीट हो गया। अब ये देखिए यहाँ पे है tick the activity that will take longer. यहाँ पर हमें उस एक्टिविटी में टिक करना है जिसमें ज़्यादा समय लगता है। अब देखिए यहाँ पे दो बर्तन हैं, एक बाल्टी है और एक कंटेनर है, दोनों में पानी भर रहा है। तो किसमें ज़्यादा समय लगेगा? कंटेनर will take longer, क्योंकि बड़ा है इसलिए इसमें ज़्यादा समय लगेगा। अब यहाँ पे देखिए दोनों पिक्चर में एक लड़ एक एक लड़का है जो कि अपने घर को जा रहे हैं, एक साइकिल से जा रहा है और एक पैदल जा रहा है। तो किसमें ज़्यादा टाइम लगेगा? जो वॉकिंग है, क्योंकि साइकिल से तो फटाफट पहुंच जाएंगे, इसलिए यहाँ पर हम टिक करेंगे वॉकिंग में। हमारा आज का क्लास यहीं पे ख़त्म होता है। आज का हमारा चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। Thank you.